नमस्कार दर्शकों, आप सभी का स्वागत है। मैं हूं acharyaaekdev। आज का दैनिक राशिफल और आप सभी को दीपावली की हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं। सभी के घर में खुशियों की ही आएंगे और आज के दिन सच्चे दिल से श्रद्धा और विश्वास से माँ लक्ष्मी की पूजा करें, अर्चना करें। आज जो है दैनिक राशिफल 12 नवंबर दिन रविवार भुवन भास्कर को नमन करते हुए दिन की शुरुआत करें और आज के दिन 5 कौड़ी और 5 सफ़ेद पीली कौड़ी, लक्ष्मी कौड़ी को और सुपारी, एक सुपारी और उसमें एक तांबे के पैसे डाल करके माँ लक्ष्मी के पास लाल कपड़े में रखें और पूजा करें। और दिवाली के बाद आप उसको पोटली बांध करके अपने धन स्थान पर रखेंगे तो धन की पूरे साल तक कमी नहीं रहेगा। तो आज का शुरुआत करते हैं दैनिक राशिफल कार्यक्रम। और आज मेष, मिथुन और सिंह राशि वाले को माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा रहेगी। विषय पे जाने से पहले चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबा दें। शुरुआत करते हैं आज मेष राशि के जातकों का आज का भाग्य सितारे क्या कहते हैं। मेष राशि के जातकों का आज का दिन आपके लिए निर्णय लेने की क्षमता बेहतर रहेगी। आप अपने करीबियों का पूरा साथ देंगे। व्यवसाय कर रहे लोगों के लिए अच्छा रहेगा। आपके औद्योगिक प्रयासों में गति आएगी। व्यवसाय में आप किसी को साझेदार ना <clears throat> बनाए। आर्थिक स्थिति में मजबूत करने के लिए आप जो भी प्रयास करेंगे उसमें आपको सफलता अवश्य मिलेगी। आप अपने खान पान पे अत्यधिक तले भुने भोजन से परहेज रखें, नहीं तो समस्या हो सकती है। वृषभ राशि के जातकों का आज का भाग्य सितारे क्या कहते हैं। वृषभ राशि के जातकों का आज का दिन आपके लिए मेहनत और लगन से काम करने के लिए रहेगा।
आप अपने बढ़ते खर्चों पर अंकुश लगाएं, नहीं तो समस्या हो सकती है। आप अपनी मेहनत में कोई कसर ना छोड़ें। कारोबार में आप बेहतर प्रदर्शन करेंगे। आप अपनी मेहनत से अधिक अच्छी जगह बना लें, बनाने में कामयाब रहेंगे। आप बाहरी व्यक्तियों से सलाह ना करें। नौकरी में कार्यरत लोगों को प्रमोशन मिल सकता है, लेकिन आप अपने बॉस से थोड़ा नाराज रहेंगे। मिथुन राशि, मिथुन राशि के जातकों का भाग्य सितारे आज के दिन क्या कहते हैं? मिथुन राशि के जातकों का आज का दिन आपके लिए मिश्रित रूप से फलदायक रहने वाला है। आज के दिन आपको 50% बोला जाए आपके लिए है और आपकी अध्ययन और अध्यात्म के प्रति आपकी रुचि बढ़ेगी। मित्रों और सहयोगियों का आपको पूरा साथ मिलेगा। किसी मन की इच्छा की पूर्ति होने से आप अपने घर किसी पूजा पाठ और भजन कीर्तन आदि का आयोजन कर सकते हैं सकते हैं और साझेदारी में किसी काम को करना अच्छा रहेगा। कर्क राशि, कर्क राशि के जातकों का आज का दिन क्या कहते हैं? कर्क राशि के जातकों का आज के दिन आप किसी बात को लेकर बहकावे में ना आए। आपके सुख समृद्धि बढ़ने से आपकी खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा। परिवार के लोगों से आपको तालमेल बनाकर चलना होगा। आपके भावनात्मक प्रदर्शन सहज रहेंगे। घर परिवार के रिश्तों में अनबन चल रही थी तो वह भी दूर होगी। आपको किसी नए वाहन की खरीदारी करना अच्छा रहेगा। आप अपनी सुख सुविधा की वस्तुओं के खरीदारी पर भी अच्छा खासा धन व्यय करेंगे। सिंह राशि, सिंह राशि के जातकों का आज का दिन आपके लिए आज के दिन आपके लिए ऊर्जावान रहने वाला है। आपकी स्वार्थ और आलस्य का त्याग करेंगे और अपनी सामाजिक जिम्मेदारियों को पूरा करने में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। माता-पिता के से आप परिवार में चल रहे कलह को लेकर बातचीत कर सकते हैं। दोस्तों के साथ उत्साहित बने रहेंगे। आपका आत्मविश्वास मजबूत रहने से आप किसी भी कार्य को करने में पीछे नहीं हटेंगे। जो लोग विदेश से आयात निर्यात का व्यवसाय करते हैं उन्हें कोई खुशखबरी सुनने को मिल सकती है। कन्या राशि, कन्या राशि के जातकों का आज का भाग्य सितारे क्या कहते हैं?
कन्या राशि के जातकों का आज का दिन आपके लिए सामान्य रहने वाला है। आप अपनी वाणी और व्यवहार में संयम बनाए रखें। कार्य क्षेत्र में आपको योग्यता अनुसार लाभ मिलेगा, जिससे आपकी खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा। लेन देन के मामले में किसी योजना के ऊपर भरोसा न करें, नहीं तो इससे आपको धन फंस सकता है। आपका कुछ पुरानी गलतियां परिवार के सदस्यों के सामने आ सकती है, जिसके लिए आपको उनसे माफी मांगनी पड़ सकती है। विद्यार्थियों को बौद्धिक व मानसिक बोझ से छुटकारा मिल मिलता दिख रहा है। तुला राशि वाले, तुला राशि के जातकों का आज का भाग्य सितारे क्या कहते हैं? तुला राशि के जातकों का आज का दिन आपके लिए सकारात्मक परिणाम लेकर आएगा। आपको कार्य क्षेत्र में किसी मान सम्मान से <clears throat> सम्मानित किया जा सकता है। आप अपनी जिम्मेदारियों पर ख, <clears throat> पर खरे उतरेंगे। यदि आप अपनी आर्थिक स्थिति को लेकर परेशान चल रहे थे तो थे तब वह भी दूर होगी। आपकी साख में और सम्मान में वृद्धि होगी। बिजनेस <clears throat> बिजनेस में आप यदि किसी नई योजना को लेकर प्लानिंग कर रहे थे तो आप उसकी शुरुआत कर सकते हैं। वृश्चिक राशि वाले, वृश्चिक राशि के जातकों का आज का दिन आपके लिए खर्च भरा रहने वाला है। आपको दिखावे में आकर पड़ने से बचना होगा। आपके अनेक प्रयास अच्छे रहेंगे, व्यक्तिगत प्रदर्शन बेहतर रहेंगे। आपको कुछ ठगी व सफ़ेद पोष सफ़ेद से पोषक लोग से दूरी बनाकर रखनी होगी, नहीं तो समस्या हो सकती है। आप अपनी निजी मामलों में सहजता से आगे बढ़ें और जीवन साथी के स्वास्थ्य में गिरावट रहने होने के कारण आपको भागदौड़ करनी पड़ सकती है। धनु राशि वाले, धनु राशि वाले जातकों का आज का भाग सितारे क्या कहते हैं? धनु राशि के जातकों का आज का दिन व्यवसाय कर रहे लोगों के लिए अनुकूल रहने वाला है। वरिष्ठ सदस्यों का साथ आपको पूरा मिलेगा और आपकी किसी अजनबी से मुलाकात होगी जिसमें आप अपनी जरूरी जानकारी शेयर ना करें। परिवार में चल रही कलह आपका सिरदर्द बनेगी, जिसके लिए आपको बड़े सदस्यों से बातचीत करनी होगी। आप बिजनेस को लेकर कोई बड़ा कदम उठा सकते हैं, जिसके बाद परिवार में सदस्य भी आपके आपसे परेशान रहेंगे। मकर राशि, मकर राशि के जातकों का आज का भाग्य सितारे क्या कहते हैं?
मकर राशि के जातकों का आज के दिन आपके लिए पद प्रतिष्ठा में वृद्धि लेकर आने वाला है। आपको कार्य क्षेत्र में अच्छा लाभ मिलेगा और आपका कोई बड़ा लक्ष्य पूरा हो सकता है। कार्य क्षेत्र और घर में आप अपनी जिम्मेदारियों को समय रहते निभाइए और लोगों की ज़रूरतों का पूरा ध्यान रखें। ससुराल पक्ष का कोई व्यक्ति आपसे मुलाकात करने आ सकता है। जो विद्यार्थी विदेश जाकर शिक्षा ग्रहण करता, करना चाहता, चाहते हैं तो उनकी वह इच्छा पूरी हो सकती है। कुंभ राशि वाले, कुंभ राशि वाले जातकों का आज का भाग्य सितारे क्या कहते हैं? कुंभ राशि के जातकों का आज का दिन आपके लिए भाग्य के दृष्टिकोण से उत्तम रहने वाला है। कार्य क्षेत्र में आप अपनी अच्छी सोच का लाभ उठाएंगे, लेकिन विद्यार्थियों ने यदि किसी परीक्षा को दिया था तो उसके परिणाम आ सकते हैं। आप साझेदारी में किसी काम की शुरुआत कर सकते हैं। भगवान के प्रति आस्था और विश्वास बढ़ेगा। आपके महत्वपूर्ण कार्य पूरे होंगे। दीर्घकालीन योजनाओं को गति मिलेगी। किसी काम में आपको सोचे समझे काम पूरे होंगे, लेकिन उसमें आपको थोड़ा सावधान रहना होगा। मीन राशि वाले जातकों का आज का भाग्य सितारे क्या कहते हैं? मीन राशि वाले जातकों का आज का दिन मिला जुला रहने वाला है। आप अपने खान पान में सात्विक बनाए रखें, सूझबूझ से कार्य करें तो आपके लिए बेहतर रहेगा। यदि बिजनेस में अपनी कोई जोखिम भरा उठाया तो उससे आपको नुकसान हो सकता है। आप परिवार के सदस्यों की तरक्की करते देख खुशी होगी, लेकिन किसी अजनबी से दूरी बनाकर रखें, नहीं तो बाद में आपको समस्या हो सकती है। किसी को बिना मांगे सलाह देने से आज बचें। और आज के मेष राशि से लेकर के मीन राशि वाले जातकों को का पूरे दिन की हाल मैंने बता दिया हूं। और आज के दिन अपने कुछ जरूरतमंदों को दीप दान करें, कुछ धन दें, ताकि वो भी आज दिवाली मना सके। और अगर उसके घर में ज़रूरतमंद को आपके सहयोग से अगर वो अपने घर में उनके बच्चे अगर खुश होंगे तो इसके खुशी से वो बच उसके घर के जो खुशियां हैं उसका अनेक फल आपको मिलेंगे। और आज के दिन शिव मंदिर में जरूर जाएं।
गणेश लक्ष्मी के मंदिर जाएं, विष्णु मंदिर जाएं और आप वहाँ पे दीप दान जरूर करें। और जो मैंने बताया था 5 कौड़ी, 5 गोमती चक्र और तांबे के सिक्के डाल करके, अगर चांदी के सिक्के नहीं है तो चांदी के सिक्के डाल दीजिए, अगर चांदी के सिक्के नहीं हैं तो आप जो अपने छुट्टे पैसे होते हैं 10 का, 1 का, 2 का, 5 का, ये भी डाल सकते हैं। और पूरे भाई दूज तक रखें और उनका पूजा करें। भाई दूज के बाद आप उसको अपने तिजोरी में रख दें। एक वर्ष तक के लिए आपको धन की कमी नहीं होगा। और आज जो है अपने घर में खुशबूदार रख बनाएं और छोटी कन्या को कुछ गिफ्ट जरूर दें। इसी के साथ आज का दिन आप सभी को मंगलमय हो। स्वस्थ रहिए, प्रसन्न रहिए, मस्त रहिए और दूसरों को भी खुश रखिए। चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। इसी के साथ प्रेम से बोलिए राधे राधे।